Alright, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम कंपेयर करेंगे वीवो और रियलमी के दो तगड़े स्पेक्स वाले 5G स्मार्टफोन्स को, जिनका नाम है Vivo t3 5g और Realme 12 plus, और जानेंगे कि इन दोनों मोबाइलों के फीचर्स के अकॉर्डिंग कौन सा मोबाइल बेटर होगा। सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों मोबाइलों के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें दोनों मोबाइल में आपको 6.67 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। अगर बात करें स्क्रीन डेंसिटी की तो दोनों मोबाइल में आपको 395 ppi स्क्रीन डेंसिटी देखने को मिलेगी। अगर बात करें स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो दोनों मोबाइल में आपको स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें वेट की तो Vivo t3 5g का वेट आपको 188 ग्राम देखने को मिलेगा। वहीं पे Realme 12 plus का वेट आपको 190 ग्राम देखने को मिलेगा। अगर बात करें रिफ्रेश रेट की तो दोनों मोबाइल में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो दोनों मोबाइल में आपको फ्रंट ग्लास, बैक लेदर और फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो वीवो में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि फनटच 14 पे बेस्ड होगा। वहीं पे रियलमी में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि रियलमी यूआई 5.0 पे बेस्ड होगा। चिपसेट की बात करें तो वीवो में आपको MediaTek Dimensity 7200 processor देखने को मिलेगा, जो कि 4 नैनोमीटर प्रोसेसर होगा। वहीं पे रियलमी में आपको MediaTek Dimensity 7050 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि 6 नैनोमीटर प्रोसेसर होगा। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के ग्राफिक्स की तो वीवो में आपको Mali G six hundred ten M C four G P U आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे रियलमी में आपको Mali G sixty eight M C four G P U आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें कार्ड स्लॉट की तो वीवो में आपको माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट देखने को मिलेगा। वहीं पे रियलमी में आपको कोई भी कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें इंटरनल मेमोरी की तो वीवो में आपको one hundred twenty eight G B और two hundred fifty six G B के वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। वहीं पे रियलमी में आपको one hundred twenty eight G B, two hundred fifty six G B और फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी के वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात करें रैम की तो वीवो बस आपको आठ जी बी में ही देखने को मिलेगा। वहीं पे रियलमी आपको आठ और बारह जी बी के वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा। अगर बात करें स्टोरेज टाइप की तो वीवो में आपको U F S two point two storage type देखने को मिलेगा। वहीं पे रियलमी में आपको U F S three point one storage type देखने को मिलेगा। और अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कैमरा सेगमेंट की तो वीवो में 50 और 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे रियलमी में आपको 58 और 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरे की बात करें तो दोनों मोबाइल में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो दोनों मोबाइल में आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेगा। अगर बात करें three point five M M jack की तो दोनों मोबाइल में आपको three point five M M jack देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो दोनों मोबाइल में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा और दोनों मोबाइल में आपको two point zero type C U S B port भी देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी की तो दोनों मोबाइल में आपको इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी के फीचर देखने को नहीं मिलेंगे। अगर बात करें बैटरी सेगमेंट की तो दोनों मोबाइल में आपको पाँच हज़ार एम एच के एल I P battery देखने को मिलेगी। चार्जिंग की बात करें तो आपको वीवो में 44 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। वहीं पे रियलमी में आपको 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी।
अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कलर्स की तो वीवो में आपको कॉस्मिक ब्लू और क्रिस्टल फ्लेक कलर्स देखने को मिलेंगे। वहीं पे रियलमी में आपको ग्रीन और नेविगेटर बेस कलर देखने को मिलेंगे। इंडिया में Vivo t3 5g का प्राइस 19,999 होगा। वहीं पे Realme 12 plus का प्राइस 24,999 होगा। तो दोस्तों ये था इन दोनों मोबाइलों का कंप्लीट कंपैरिजन। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों दोनों मोबाइल में काफी तगड़े फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन Vivo t3 5g के कुछ फीचर्स आपको Realme 12 plus से काफी बेटर देखने को मिलेंगे। तो इस कंपैरिजन का क्लियर विनर होगा Vivo t3 5g। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।